M A final Urdu, paper second, Urdu poetry, Masnavi और नज़्म। यूनिट सेकंड हम पढ़ रहे हैं। यूनिट सेकंड का टॉपिक थर्ड, मसनवी ज़हर इश्क, मिर्ज़ा शौक़ की लिखी हुई। इस पर एक लेक्चर पहले हो चुका है, उससे आगे हम आज पढ़ेंगे। अट्ठारह सौ सत्तावन ईस्वी के बाद जहाँ एक तरफ समाजी ज़िंदगी का शीराज़ा मुंतशिर सा हो गया, वहीं दूसरी तरफ सक़ाफ़ती मैदान में भी चली आ रही रवायतों की बुनियादें हिल गईं। उर्दू अदब की सम्त रफ़्तार में भी एक नुमायाँ तब्दीली रूनुमा हुई। अब अदब का रिश्ता ख्वाबों और आरज़ुओं की दुनिया तक महदूद नहीं रह सका, बल्कि इस बात की कोशिश भी की गई कि ज़िंदगी में पेश आने वाली हकीकतों को भी अदब में पेश किया जाए। बरख़िलाफ़ दूसरी मसनवियों के ज़हर इश्क की बुनियाद रोज़मर्रा की ज़िंदगी में पेश आने वाले वाक़यात पर मबनी है, जैसे शौक़ की अदब बराए ज़िंदगी की कोशिश कहा जा सकता है। आम मसनवियों में हम देखते हैं कि क़िस्से को आगे बढ़ाने के लिए मसनवी गो माफ़ौक़ुल फ़ितरत अनासिर की मदद लेता है, उसके बग़ैर मसनवी का क़िस्सा एक कदम आगे नहीं बढ़ सकता। उर्दू की बेहतरीन मसनवियाँ सहरुल बयान और गुलज़ार नसीम में भी जगह जगह ऐसे वाक़यात पेश किए गए हैं जो क़िस्से को आगे बढ़ाने में मदद करते हैं। शौक़ की मसनवी ज़हर इश्क में ये अनासिर बिल्कुल नहीं हैं, बल्कि उसके किरदार आम ज़िंदगी से लिए गए हैं। ज़हर इश्क का क़िस्सा बहुत मुख्तसर है, इसलिए ज़्यादा किरदारों की ज़रूरत नहीं पड़ी। यहाँ हीरो, हीरोइन, इन दोनों की माएँ और एक कनीज़ को पेश किया गया है। हीरोइन की माँ एक जगह उसे दिल गिरफ्ता देखकर चंद सवालात करती है। हीरोइन की माँ उसकी मौत पर गिरिया वज़ारी करती है। इसकी कैफ़ियत का नक्शा बहुत सही है, इसलिए उससे हमदर्दी हो जाती है। कनीज़ पूरे क़िस्से में सिर्फ़ शुरू में एक जगह बोलती है। हीरो का किरदार कोई ख़ास नहीं, इसमें बाज़ ऐसी कमज़ोरियाँ हैं कि उससे हमें कोई हमदर्दी नहीं होती। वो शुरू ही से दिलगीर और सुस्त किस्म का नौजवान नज़र आता है और इसीलिए वो कोई ख़ास अमली कदम नहीं उठाता। हर बात की इब्तिदा हीरोइन की तरफ से होती है। शौक़ ने हीरो की हालत हिज्र का तफसील से बयान किया है। वो हर वक्त रोता रहता है, बीमार नज़र आता है, उसे कोई मुश्किल से पहचान सकता है, लेकिन इन तमाम मायूसियों के बावजूद वो कोई ऐसा कदम नहीं उठाता कि उसे अपने मकसद में कामयाबी हासिल हो। हीरोइन पहला कदम उठाती है और उसे ख़त भेजती है। हीरो जो जवाब में अपनी हालत ज़ार लिखता है, फिर भी मिलने की फिर भी मिलने की कोई सूरत नहीं निकालता। उसकी बेअमली का सबसे बड़ा सबूत उस वक्त मिलता है जब लड़की दो माह तक उसके घर नहीं आती और वो उसकी कोई ख़बर नहीं लेता। उस वक्त भी हीरोइन ही मिलने की सूरत निकालती है और हीरो अश्कबारी के सिवा कुछ सिवा किसी चीज़ से अपनी मोहब्बत का सबूत नहीं देता। आखिरी मुलाकात में जब हीरोइन ख़ुदकुशी का इरादा ज़ाहिर करती है तो हीरो की बेअमली नाकाबिल बर्दाश्त हो जाती है। वो उसको ख़ुदकुशी से बाज़ रखने के लिए कोई ख़ास कदम नहीं उठाता, सिर्फ़ उसे ज़ुबानी तौर पर समझा बुझाकर रुखसत कर देता है। लड़की चली जाती है और उसके बाद ही शोर मातम सुनाई देता है। इन तमाम वाक़यात से लोगों को ये अंदाज़ा होता है कि हीरो वाकई उतनी शिद्दत से मोहब्बत नहीं करता जितना कि हीरोइन करती है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर हम शुरू से किस्से पर गौर करें तो साफ ज़ाहिर होता है कि हीरोइन ने एक ऐसे आदमी का इंतख़ाब किया है जो मजहूल और सुस्त किस्म का नौजवान है। उसमें हिम्मत और जवां मर्दी की कमी है, वो बेअमल है और उसमें मोहब्बत की तड़प उतनी शदीद नहीं है जितनी जिनसी क़ुर्बत की ख्वाहिश। मोहम्मद मोहब्बत अलग जज्बा है और बुअल हवसी अलग। शुरू में जब हीरोइन उसे ख़त लिखकर ताल्लुकात की इब्तिदा करती है तो वो उसका जवाब इस तरह देता है। अब जो भेजी ये आपने तहरीर, अब जो भेजी ये है आपने तहरीर, है ये लाजिम कि वो करो तदबीर, सख्तियाँ हिज्र की बदल जाएँ, दिल की सब हसरतें निकल जाएँ। किसी सच्चे आशिक के लिए सिर्फ़ इतनी बात बाइस फ़ख्र व मसर्रत हो सकती है कि उसकी महबूबा उसे नामा शौक़ भेजती है और वो उसके जवाब में अपनी दिली खुशी का इजहार कर सकता है। लेकिन एक ऐसा आशिक जिसे इख्तलात की धुन हो, वो फ़ौरन ऐसे मौके तलाश करता है कि महबूब की क़ुर्बत हासिल कर सके।
शौक का हीरो बड़ी हद तक अपने ज़माने का नमूना है। इस ज़माने के अमीर ज़ादे काम करना अपनी तौहीन भी समझते थे और मुआशरत में काम न करना शाइस्तगी का मेयार बन गया था। वो दूसरों के सहारे ज़िंदा रहते थे और अपनी मुश्किलों का हल ख़ुद निकालने की बजाय ग़ैबी ताकतों की मदद की उम्मीद रखते थे। इसी ख़ुसूसियत ने इस तहज़ीब को ज़वाल का मुँह दिखाया। सैरुल बयान का बेनज़ीर इंद्र सभा का गुलफाम भी इसी बेअमली के नमूने हैं। शौक़ ने हीरोइन का किरदार बड़ी खूबी से पेश किया है। वो आला तस्वीर वो आला तस्वीरियत का नमूना है। उसके ख़यालात में उस्तवारी और मज़बूती पाई जाती है। उसमें मोहब्बत और ईसार का जज्बा कूट कूट कर भरा है। वो कमसिन, हसीन और ज़हीन है। पहलू में एक दर्द भरा दिल रखती है, जो मोहब्बत करना और निभाना भी जानता है। एक दिन अपने मकान के बालाई हिस्से पर तफरीह की गरज़ से जाती है। वहीं दूसरे मकान के बालाई हिस्से पर हीरो को देखती है। एक तरह की कशिश और तड़प महसूस करती है और फिर दिल से इतना मजबूर हो जाती है कि ख़ुद अपना हाल दिल लिख कर भेजती है। यहीं से किस्से की इब्तिदा होती है। नौजवान आशिक उससे मुलाकात की ख्वाहिश ज़ाहिर करता है, वो मौका निकालती है। फिर दो मोहब्बत करने वाले मिलते हैं, उनके मिलने से शोले भड़कते हैं और शरारे फूटते हैं। वो शरारे जो दिल में रोशनी भी पैदा करते हैं और जलाकर खाकस्तर भी कर देते हैं। लड़की के वालिदैन को इन ताल्लुकात का पता चल जाता है। वो अपनी कुंवारी लड़की की इज़्ज़त इज़्ज़त व आबरू बचाने के लिए उसे घर से दूर भेजने का इरादा करते हैं। लड़की को इसका इल्म हो जाता है, लेकिन वो इश्क की उस मंजिल पर पहुँच चुकी है कि उसे ये जुदाई गवारा नहीं हो सकती। न ये तौहीन के सारे ख़ानदान वाले अंगुश्त नुमाई करें। वो ऐसे मुआशरे में सांस ले रही है जिसमें औरत के साथ रुसवाई का दाग हमेशा के लिए लग जाता है और मर्द के लिए उसे तफरीह करार दिया जाता है। ख़ुसूसन उस वक्त तो मुतअद्दिद औरतों से मर्द के ताल्लुकात एक सिफ़त समझे जाते थे। वो आखिरी बार अपने महबूब से मिलने आती है, उसे अपनी बदनसीबी का हाल सुनाती है और ख़ुदकुशी का इरादा ज़ाहिर करती है। इसके बाद रुखसत हो जाती है और जहर खाकर अपने इरादे को अमली जामा पहना देती है। वो जागीरदाराना समाज की एक ऐसी लड़की का नमूना है जो न तो किसी को चाह सकती है और न ही चाहे जाने का हक़ रखती है। इसकी सा, उसकी सारी ज़िंदगी लफ्ज़ मोहब्बत से वाबस्ता है और वो उसी लिए ज़िंदा है और उसी के लिए जान देती है।
ज़हर इश्क की हीरोइन कोई फ़रिश्ता नहीं, इंसान है। जज़्बात के जोश और मोहब्बत में ख़त भी लिखती है, मिलने के लिए भी आती है और अपनी कम सिन्नी, ना समझी और ना तजर्बाकारी की वजह से इख्तिलात की वो तमाम मंजिलें तय करती है जो एक कुंवारी लड़की के लिए मायूब है। हालांकि उसे इसका भी यकीन नहीं है कि उसकी शादी इसी नौजवान से होगी या किसी और से। आखिरी मंज़र में मरने का फ़ैसला भी उसकी जल्दबाजी और ना समझी है। बदनामी के धब्बे को धोने के बहुत से तरीक़े हैं, लेकिन उसके सामने सिवा जान देने के कोई और सूरत नहीं। वो कहीं भी अपने महबूब से ये नहीं कहती कि हम शादी करके एक हो जाएं, इस बदनामी से बच जाएं। जैसे अपनी मर्ज़ी से शादी का तसव्वुर ही उस मुआशरत में नहीं था। माँ बाप की इकलौती औलाद, लाड प्यार में पला हुआ मिजाज, मोहब्बत में सरशार जवान हौसले माँ बाप की सख्त बातों को बर्दाश्त नहीं कर पाते और ये उसके मिजाज की तेज़ी और फ़ैसले की जल्दबाजी ही है कि वो ख़ुदकुशी का इरादा करती है और कर डालती है। आखिरी मंज़र में जहाँ हीरोइन की ज़बानी मौत और ज़िंदगी का फ़ैसला बयान किया गया है, उससे मिर्ज़ा शौक़ का मकसद यही है कि मुआशरत की इसलाह के लिए गलत इक़दाम की सारी दास्तान कहने के बाद उसका अंजाम भी पेश कर दिया है कि ज़िंदगी फ़ानी है और उसी ज़िंदगी के लिए वक्ती लज़्ज़त अंदोज़ी के लिए इंसान क्या कुछ नहीं करता, लेकिन सब पर हावी है वो एक हकीकत जिसे मौत कहते हैं और इसके बाद कुछ बाकी नहीं रहता। और इसीलिए शौक़ की मसनवियाँ मुआशरती इसलाह का ज़रिया भी कही जाती।